नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। बॉलीवुड में अन्ना के नाम से मशहूर sunil shetty को कौन नहीं जानता। 11 अगस्त 1961 को पैदा हुए sunil shetty 61 वर्ष के हो चुके हैं और आज हम आपको उनका नया घर दिखाएंगे। घर बेहद ही खूबसूरत है और घर को उन्होंने अपनी ज़रूरतों के हिसाब से बनवाया है। घर के अंदर करीबन 16 कमरे बताए जाते हैं और ये बताया जाता है कि इस घर में सर्वेंट क्वार्टर्स अलग से हैं। एक बहुत बड़ा गार्डन, स्विमिंग पूल और जिम के साथ इस घर में हर सुविधा को सुसज्जित किया गया है। आपको बता दें कि Sunil Shetty popcorn entertainment private limited के मालिक हैं और वह एक्टर होने के साथ-साथ एक बहुत बड़े बिजनेसमैन भी हैं। मुल्की मैंगलोर में उनका जन्म हुआ और आपको बता दें कि एक्टर होने के साथ-साथ एंटरप्रेन्योर, टेलीविज़न पर्सनैलिटी और फिल्म प्रोड्यूसर भी हैं sunil shetty. अपने कैरियर की शुरुआत से ही उन्होंने एक्शन फिल्मों की ओर रुख किया और फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बीच में उन्होंने फिल्मों से काफ़ी दूरी बना ली थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने वापस से फिल्मों में काम करना कंटिन्यू किया। 1992 में उनकी पहली फिल्म आई थी जिसका नाम था बलवान। इसके बाद उन्होंने एक के बाद एक कई फिल्में की। बॉर्डर, मोहरा कुछ ऐसी फिल्में हैं जिनमें उनके द्वारा किए गए कार्य को काफ़ी सराहना मिली थी। आपको बता दें कि आज के समय में भी वह तेलुगु फिल्मों में और मलयालम फिल्मों में काम करते हैं। इसके अलावा मराठी, हिंदी, कन्नड़ फिल्में भी वह करते रहते हैं। कई फिल्मों में वह गेस्ट अपीयरेंस भी देते हैं। उन्होंने कई फिल्में प्रोड्यूस भी की हैं जिनमें खेल, रक्त, भागम भाग, मिशन इस्तांबुल, ईएमआई और लूट शामिल हैं। आपको बता दें कि उनकी बेटी अथैया shetty और उनके बेटे भी फिल्मों में डेब्यू कर चुके हैं। आपको sunil shetty की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।